आज के टाइम में कोई ही ऐसा व्यक्ति होगा जिसको फेस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं हो, खासकर उनको जिनकी ड्राई स्किन होती है। पोल्यूशन इतना ज़्यादा हो गया है कि स्किन को अच्छा रखना बहुत ही मुश्किल हो गया है। साथ साथ यूवी किरणें आपके शरीर को डैमेज करती हैं, ऊपर से फेस पे पिंपल वगैरह सब कुछ आपके चेहरे पर ख़राब कर देती है। आज की video में एक प्रोडक्ट का रिव्यू लेके आई हूँ जो कि है alograce cream. आज के टाइम में बहुत पॉपुलर हो रही है, तो आज की video में मैं सब कुछ क्लियर आपको करने वाली हूँ कि क्या ये काम करती है, ये किन किन लोगों पर काम करती है, इसका प्राइस क्या है, इसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट है, ये किन लोगों को ट्राई करनी चाहिए, क्या ये आपको सूट करेगी, सब कुछ आज की video में मैं बताने जा रही हूँ। बिल्कुल सच्चा रिव्यू है तो video को पूरा देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि ये क्रीम क्या करती है। ये एक मॉइस्चराइज़र की तरह आपके फेस पे काम करती है, खासकर उनके लिए जिनकी स्किन ड्राई होती है, उनको ये एज अ मॉइस्चराइज़र काम करती है। मॉइस्चराइज़र के साथ साथ ये आपकी स्किन जो डार्क पड़ चुकी है, जैसे कि धूल के कारण, पोल्यूशन के कारण, यूवी किरणों के कारण, या फिर आप बोल सकते हैं झाइयाँ जिनके चेहरे पे बढ़ चुकी है, उनको ये धीरे धीरे उनके कॉम्प्लेक्स को फेयर करती है। फेयर ये पूरी अच्छी तरीके से नहीं करेगी, लेकिन आपका जो रिटर्न कर देगी आपके फेस को के जो आ, मतलब कई लोगों का फेस ऐसा होता है कि पहले गोरा होता है और फिर वो काला यानी कि सांवला पड़ना शुरू होता हो जाता है, तो उनके नेचुरल कलर में उसको चेंज कर देती है। बट ये काम बहुत धीरे करती है, इसलिए आपको ये हमेशा एक या दो महीने के बाद ही रिज़ल्ट देगी। इसके साथ साथ ये काम करती है आपके पिंपल के मार्क्स पे, जो आपके पिंपल के मार्क्स होते हैं उनको बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है, डल रहती है ड्राइनेस की वजह से, तो उसके लिए भी ये बहुत अच्छा काम करती है। बात करते हैं इसकी इंग्रेडिएंट की, तो मेन इसके जो इंग्रेडिएंट है वो है aloe vera gel, vitamin E, honey, tea tree oil. तो इसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो मैंने आपको शेयर किए हैं। अगर आपको इनमें से कोई सा भी इंग्रेडिएंट अगर सूट नहीं करता तो आप इस क्रीम को ना यूज़ करें। अब बात करते हैं कि ये किन स्किन टाइप के लिए बताया बनाया गया है। ये मोस्टली जो है ड्राई स्किन के लिए बनाया गया है। इसको कोई भी लगा सकते हैं, लेकिन ड्राई स्किन वालों के लिए बनाया गया है क्योंकि ये एज अ मॉइस्चराइज़र काम करता है आपके फेस पे। इसे आप कब लगा सकते हैं, इसका कुछ लगाने का ऐसा टाइम फिक्स नहीं होता, बट लगाने से पहले आपको अपना चेहरा क्लियर करना होता है और उसके बाद आप इसको अपने चेहरे पर एज अ मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात करें इसके प्राइस की, तो प्राइस रखा गया है इसका 50 ग्राम के लिए 150 रुपीज़। आपको ये ऑनलाइन मिलेगा, ऑफलाइन मैंने इसको कहीं नहीं देखा है तो मैं ऑफलाइन इसको नहीं बोल सकती कि आपको निजी स्टोर पे मिल जाएगा, लेकिन फ़्लिपकार्ट, अमेज़ोन वगैरह पे ये आपको अवेलेबल है।
तो ये एक फेस मॉइस्चराइज़र ऐसा मिला है जो कि फिफ्टी ग्राम्स वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको अच्छा खासा मिल रहा है, क्योंकि फेस मॉइस्चराइज़र जो है वो काफ़ी महंगे आते हैं, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं जैसे कि गर्मियाँ शुरू हो रही हैं तो आप इसको गर्मियों में अगर अप्लाई करें तो क्या होगा। गर्मियों में मोस्टली जो स्किन होती है मोस्टली लोगों की, वो ड्राई ना होके ऑयली सी होनी शुरू हो जाती है पसीने के वजह से। तो इसको अगर आपको इसको अप्लाई करना है अपने चेहरे पे, आपको drak spots वगैरह रिमूव करने के लिए, तो आप इसको नाइट में जो है अप्लाई कर सकते हैं, तब भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आगे आपको मैं बताना चाहूँगी कि अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यही था आज की video में, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.